जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी Current Affairs की क्लास पर। मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आप सभी के सामने हाजिर हैं और यहां पर मुख्यमंत्री और राज्यपाल 2023 के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, जो पूरा दिसंबर तक अपडेटेड है। आप यूं कहिए एक घंटे पहले राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अभी बदले हैं और आप यहां पर पूरा अपडेटेड चीफ मिनिस्टर की लिस्ट पढ़ने वाले हैं। विधानसभा चुनाव 2023 संपन्न हुए, उसके रिजल्ट जारी हुए। मैंने आपको पूरा विधानसभा 2023 का वीडियो भी बताया था। अब यहां पर बारी है नए चीफ मिनिस्टर के नेम की। यहां से एक से दो नंबर के क्वेश्चन तो अवश्य बनने वाले हैं। तो आइए देखते हैं मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, छत्तीसगढ़ के, राजस्थान के, तेलंगाना के, मिजोरम के, इन सभी को यहां पर हम पढ़ेंगे। ये बाइलिंगुअल क्लास है, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के स्टूडेंट्स को यहाँ पे इसका लाभ मिलने वाला है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर नोट्स जरूर बनाइएगा। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, राजस्थान के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने? आपको इसका आंसर देना है। तो ठीक एक घंटे पहले बने हैं जब मैं वीडियो बना रहा हूं, और ये है भजन लाल शर्मा। भजन लाल शर्मा का संबंध बीजेपी पार्टी से है और दोस्तों भजन लाल शर्मा नए चीफ मिनिस्टर बन गए हैं, कहाँ के? राजस्थान के। और दोस्तों सबसे आश्चर्यचकित करने वाली बात है कि पहली बार ही इन्होंने केवल एक ही बार यहाँ पर कहें तो विधायक बने थे और उसके बाद ये चीफ मिनिस्टर बन गए, बड़ी बात है। दोस्तों राजस्थान की बात करें तो राजस्थान आप यहाँ पर देख पा रहे हैं भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से ये राजस्थान है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं राजस्थान के जो यहाँ देखें आप, राजस्थान की कैपिटल क्या है, वो है जयपुर। राजस्थान के यहाँ पे गवर्नर कौन है, इनका नाम है कलराज मिश्रा। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 199 सीटों पर चुनाव हुआ था और एक सीट वैकेंट रह गई थी, तो यहाँ पे मैक्सिमम सीटें 200 हैं, लेकिन चुनाव 199 सीटों पर हुआ था। यहाँ पर बीजेपी की पार्टी बनी है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेलंगाना के नए चीफ मिनिस्टर हाल ही में कौन बने? Who has become the new chief minister of Telangana? तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर बने हैं रेवंत रेड्डी। कौन बने हैं? रेवंत रेड्डी। तेलंगाना में सीटों की संख्या 119 है और यहाँ पर कांग्रेस ने यहाँ पर अपना कब्जा जमाया। कांग्रेस ने 64 सीटें जीती हैं और 64 सीट जीतने के बाद यहाँ पे कांग्रेस ने सरकार बनाई है। यहाँ पर आप रेवंत रेड्डी को देख पा रहे हैं। तेलंगाना का गठन हुआ है 2 जून 2014 को, आंध्र प्रदेश से अलग होकर के राज्य बना था। आप यहाँ पे तेलंगाना देख पा रहे हैं। और तमिलिसाई सौंदरराजन यहाँ की गवर्नर है, तो मैं आपको गवर्नर के नेम भी बताते चल रहा हूं। मिजोरम के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं, ये भी क्वेश्चन बन सकता है।
हाल ही में मैंने आपको बताया था मिजोरम में नए चीफ मिनिस्टर बने जोरमथांगा की जगह नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, इनका नाम है lalduhoma। क्या नाम है इनका? lalduhoma। अब आपसे पूछा जा सकता है इनका संबंध किस पार्टी से है, ये विशेषकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इनका संबंध जेडपीएम से है, यानी जोरम पीपल्स मूवमेंट से इनका संबंध है। याद रखिएगा किससे? जोरम पीपल मूवमेंट पार्टी है इनकी, इनसे इनका संबंध है। ये यहाँ के अध्यक्ष भी हैं और चीफ मिनिस्टर भी बने हैं lalduhoma। दोस्तों मिजोरम आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मिजोरम आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जहां से ये कर्क रेखा गुजर रही है। और मिजोरम के राज्यपाल आप देख पा रहे हैं ये है कंभमपति हरिबाबू, यहाँ की कैपिटल है आइजॉल और विधानसभा सीटें 40 हैं। इन्होंने कितनी सीटें जीती थी? 27 सीटें जीती हैं और 27 सीट बहुमत के लिए केवल 21 सीट चाहिए थी, 27 सीटें इन्होंने जीती हैं। मध्य प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने दोस्तों? सबसे जो चौंकाने वाला सिलसिला स्टार्ट हुआ था मध्य प्रदेश से स्टार्ट हुआ। मध्य प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर mohan yadav बने हैं। कौन बने हैं? mohan yadav। mohan yadav का संबंध साउथ उज्जैन से है, दक्षिणी उज्जैन से है। ये दक्षिणी उज्जैन से इन्होंने अपनी सीट पक्की की थी, विधायक बने और फिर इन्हें चीफ मिनिस्टर बन गए हैं। आप यहां पर देख पा रहे हैं mohan yadav को 230 सीटों पर चुनाव हुआ था और बीजेपी ने प्रचंड बहुमत यहां पे प्राप्त किया, एक सीटें जीती हैं बीजेपी ने। मंगू भाई छगन भाई पटेल आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये यहाँ के गवर्नर हैं और इसकी कैपिटल है भोपाल। और ये है आप मध्य प्रदेश देख पा रहे हैं, पांच राज्यों से घिरा हुआ है मध्य प्रदेश। यहाँ पे आप देखें ये है राजस्थान, ये यूपी, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और गुजरात, पांच राज्यों के साथ इसकी सीमा बनती है। दोस्तों पीडीएफ के लिए आपको पीडीएफ के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम चैनल जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पर Raja Gupta current affairs जो है हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप यहाँ पर ज्वाइन हो जाइएगा। Studykar Application है, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से। और गूगल प्ले स्टोर से जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे और आप यहाँ पर ई बुक सेक्शन में जाएंगे, यहीं पर आपको ल्यूसेंट की पीडीएफ भी मिल जाएगी और टॉपिक वाइज current affairs की क्लास की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। और यहाँ पर हमने मंथली मैगजीन लॉन्च की है नवंबर महीने की, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में। यहाँ पर आप वो सैंपल देख पा रहे हैं जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया है, इसी प्रकार से इसे अरेंज किया गया है। अब आइए चलते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर कौन बने, यानी छत्तीसगढ़ के नए चीफ मिनिस्टर मिल गए हैं। दोस्तों भूपेश बघेल की जगह vishnu deo sai यहाँ के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, नए सीएम बने हैं vishnu deo sai, याद रखिएगा। यहाँ पर आप vishnu deo sai को देख पा रहे हैं। विधानसभा सीटें यहाँ पे 90 हैं, राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन और राजधानी है रायपुर। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं छत्तीसगढ़ को, जो कि मध्य प्रदेश से 2000 में अलग होकर के भारत का 26वां राज्य बना था, 26 नंबर का स्टेट बना था, ठीक है। 1 नवंबर 2000 को ये छत्तीसगढ़ एमपी से अलग होकर के बना था।
उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री आपसे पूछा जा सकता है नवीन पटनायक कई सालों से उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं और ये हैं उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी। रघुबर दास यहाँ की गवर्नर हैं। अब ये इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि हाल ही में उड़ीसा के नए राज्यपाल बने हैं रघुबर दास। कैपिटल है भुवनेश्वर और 147 विधानसभा सीटें हैं। यहां पर आप उड़ीसा राज्य को आप देख पा रहे हैं। नेक्स्ट है त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? Who is the chief minister of Tripura? तो त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर है माणिक साहा। क्या नाम है इनका? माणिक साहा इनका नाम है, जो कि त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर हैं। और यहाँ पे विधानसभा सीटें 60 हैं। ये भी अब इंपॉर्टेंट अपडेट है, हाल ही में त्रिपुरा के नए राज्यपाल बनाए गए हैं इंद्रसेना रेड्डी नल्लू। इंद्रसेना रेड्डी नल्लू, यहाँ की कैपिटल है अगरतला और ये है त्रिपुरा, जो बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ है, इस वजह से इसे त्रिपुरा कहा जाता है। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हाल ही में कौन बने हैं? तो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर बने एकनाथ शिंदे। तो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं एकनाथ शिंदे, जो कि यहाँ पर शिवसेना पार्टी से बिलोंग करते हैं और शिवसेना बीजेपी का गठबंधन है महाराष्ट्र राज्य में। यहाँ की गवर्नर है रमेश बैस। 288 विधानसभा सीटें हैं। आप यहाँ पे महाराष्ट्र को देख पा रहे हैं, ये है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। वर्तमान में यूपी के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो यूपी के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ जी। कौन है? योगी आदित्यनाथ जी हैं। 403 विधानसभा सीटें हैं। भारत का सबसे पॉपुलेटेड जो स्टेट है वो कौन सा स्टेट है? यूपी स्टेट है। यहाँ की कैपिटल लखनऊ है। आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है। आप यहाँ पर यूपी को देख पा रहे हैं। भारत का सबसे ज्यादा राज्यों के साथ सीमा बनाता है, 8 राज्यों के साथ इसकी सीमा छूती है और एक केंद्र शासित प्रदेश। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो मणिपुर के चीफ मिनिस्टर आप याद रखिएगा, ये है एन बीरेन सिंह। कौन है? एन बीरेन सिंह मणिपुर के चीफ मिनिस्टर है। मणिपुर की राजधानी इंफाल है। यहाँ पर आप मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह को देख पा रहे हैं। बहुत ही विवादित स्टेट है, कई जग, कई जगहों पर आपको यहाँ पर दंगे देखने को मिले हैं। यहाँ की गवर्नर का नाम भी याद रखिएगा। मणिपुर हमेशा न्यूज में रहता है। यहाँ पर मैतेई कम्युनिटी और कई कम्युनिटी के बीच में राइवलरी चल रही है। तो 60 विधानसभा सीटें हैं। अनुसुईया उइके यहाँ की गवर्नर है। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों गोवा के चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत जी। प्रमोद सावंत जी गोवा के चीफ मिनिस्टर हैं और 40 विधानसभा सीटें हैं। यहाँ की गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई। राजधानी है पणजी, यहाँ पर राजधानी है पणजी और गोवा बहुत ही स्मॉलेस्ट स्टेट है इंडिया का। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिए। ये है पुष्कर सिंह धामी। कौन है? पुष्कर सिंह धामी है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर को। गुरमीत सिंह को देखिए, ये यहाँ के राज्यपाल है। कैपिटल है देहरादून और यहाँ पर आप उत्तराखंड को देख रहे हैं, ये है उत्तराखंड।
अगला है कर्नाटक के वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों कर्नाटक के वर्तमान चीफ मिनिस्टर है सिद्धारमैया। कौन है? सिद्धारमैया यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। और 224 विधानसभा सीटें हाल ही में यहाँ पे चुनाव हुआ था और यहाँ पे कांग्रेस पार्टी का शासन है। थावर चंद्र गहलोत यहाँ के गवर्नर है और आप ये कर्नाटक राज्य देख पा रहे हैं जिसकी राजधानी बेंगलुरु है। आगे देखते हैं तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन। कौन है? एम के स्टालिन यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। यहाँ पर आप एम के स्टालिन को देख पा रहे हैं। गवर्नर है आर एन रवि, रविंद्र नारायण रवि। चेन्नई इसकी राजधानी है। 234 विधानसभा सीटें हैं कहां पर? तमिलनाडु में, और राजधानी चेन्नई है। सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों सिक्किम के चीफ मिनिस्टर है प्रेम सिंह तमांग। क्या नाम है इनका? प्रेम सिंह तमांग इनका नाम है। लक्ष्मण प्रसाद आचार्य यहाँ के गवर्नर हैं। इसकी राजधानी गंगटोक है। ठीक है, सिक्किम की जो सीमा है अगर आप देखें तो भूटान को भी छूती है, नेपाल को भी छूती है, ऊपर आप चाइना को देखेंगे तो सिक्किम ऐसा स्टेट है जो तीन राज्यों के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री लगाता है। विधानसभा सीटें यहाँ पे बत्तीस है। वर्तमान में केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो केरल के चीफ मिनिस्टर है पिनराई विजयन। कौन है? पिनराई विजयन यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। दोस्तों केरल के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। 140 विधानसभा सीटें यहाँ पर है और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। यहाँ पर आप देखिए केरल राज्य को, ठीक है, यहाँ देखें केरल राज्य को वाटर बजट लागू करने वाला पहला राज्य केरल है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं पेमा खांडू जी। कौन है? पेमा खांडू जी। आप यहाँ पे पेमा खांडू को देख पा रहे हैं। गवर्नर है यहाँ पे केवल त्रिविक्रम परनाइक। कैपिटल है ईटानगर। क्या है? ईटानगर यहाँ की राजधानी है और यहाँ पे आप अरुणाचल प्रदेश को देख पा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नागालैंड के वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? तो नागालैंड के चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रियो। कौन है? नेफ्यू रियो यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। ये आप नागालैंड देख पा रहे हैं, नागालैंड की सीमा ऊपर अरुणाचल प्रदेश से छूती है, इधर असम से और इधर आप देखें तो मणिपुर से, और इधर म्यांमार से इसकी सीमा स्पर्श होती है। विधानसभा सीटों की संख्या यहाँ पे साठ है और ये है ला गणेशन यहाँ के राज्यपाल, इसकी राजधानी है कोहिमा। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो बिहार के चीफ मिनिस्टर है नीतीश बाबू, नीतीश कुमार जी। नीतीश कुमार जी इन्होंने आरजेडी के साथ मिलकर के यहाँ पे गठबंधन की जो सरकार बनाई है, यहाँ की कैपिटल पटना है। राजेंद्र अर्लेकर यहाँ के गवर्नर है, हाल ही में बदले गए थे, इसलिए आपको ये नाम याद रखना है। दो विधानसभा सीटें हैं। बिहार की बात करें तो जनसंख्या घनत्व के मामले में, जनसंख्या घनत्व के मामले में, पॉपुलेशन डेंसिटी के मामले में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी आपको किस राज्य में देखने को मिलेगी? बिहार राज्य में, और सबसे ज्यादा पॉपुलेशन यूपी राज्य में।
हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। क्या नाम है इनका? मनोहर लाल खट्टर, जो कि बीजेपी पार्टी को बिलोंग करते हैं। मनोहर लाल खट्टर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ की जो कैपिटल है वो चंडीगढ़ है और ये है हरियाणा। हरियाणा का गठन उन्नीस में हुआ था, पंजाब से अलग होकर के 1966 में इसका गठन हुआ था। विधानसभा सीटें 90 हैं। राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन। कौन है? हेमंत सोरेन जी हैं झारखंड के चीफ मिनिस्टर, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। विधानसभा सीटें यहाँ पे 81 है। राज्यपाल है सीपी राधाकृष्णन। अब इनका नाम याद करना बहुत आसान है, हमारे कृष्ण भगवान है और वो झार झार के माखन खाते हैं, ठीक है। तो झार झार के माखन झारखंड और कृष्ण भगवान राधा कृष्णन आपको याद रखना है। यहाँ पर आप झारखंड को देख पा रहे हैं, ये झारखंड है। आगे देखते हैं मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों मेघालय के चीफ मिनिस्टर है कॉनराड संगमा। कौन है? कॉनराड संगमा है। विधानसभा सीटें यहाँ पे 60 है। फागू चौहान यहाँ के राज्यपाल हैं। मेघालय के अगर आप सीमा देखें तो केवल एक राज्य असम को स्पर्श करती है और बांग्लादेश को इसकी सीमा स्पर्श करती है। इसकी कैपिटल है शिलोंग। गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं, इनका क्या नाम है? तो दोस्तों गुजरात के चीफ मिनिस्टर आपसे पूछा जाए तो भूपेंद्र भाई पटेल जी हैं। बीजेपी का यहाँ पे शासन है गुजरात में। गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है। आचार्य देवव्रत यहाँ के राज्यपाल हैं और विधानसभा सीटों की संख्या यहाँ पर 182 है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं Y S Jagan Mohan Reddy, Y S Jagan Mohan Reddy. और यहाँ पर आप वाई एस जगन मोहन रेड्डी को देख पा रहे हैं। देखिए आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है अमरावती है, लेकिन विशाखापट्टनम भी हो सकती है, ऐसा प्रस्तावित है। अभी डेवलप की जाएगी तो फिर इसकी कैपिटल विशाखापट्टनम हो जाएगी और इसकी घोषणा खुद मुख्यमंत्री जी ने की थी। एस अब्दुल नजीर यहाँ के राज्यपाल हैं। आंध्र प्रदेश की लोकेशन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आंध्र प्रदेश ये है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों पंजाब के चीफ मिनिस्टर आम आदमी पार्टी को बिलोंग करते हैं। इनका नाम है भगवंत मान। क्या नाम है? भगवंत मान नाम है। यहां पर आप पंजाब देख पा रहे हैं। पंजाब जो है सीमा बनाता है पाकिस्तान से, इंटरनेशनल बाउंड्री है। और यहाँ पे देखिए आप जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी से, यहाँ पे हरियाणा से, हिमाचल प्रदेश से और राजस्थान से इसकी सीमा लगती है। राज्यपाल है बनवारी लाल पुरोहित। 117 विधानसभा सीटें हैं। पश्चिम बंगाल के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो पश्चिम बंगाल के चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी जी। कौन है? ममता बनर्जी जी। ममता बनर्जी की जो पार्टी है यह तृणमूल कांग्रेस, टीएमसी पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस इनकी पार्टी है। या पश्चिम बंगाल को आप देख पा रहे हैं, पश्चिम बंगाल की सीमा मैक्सिमम बांग्लादेश को स्पर्श करती है। बांग्लादेश वो देश है जो कि सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल को छूता है और 4096 पॉइंट जो सबसे ज्यादा सीमा भारत की किससे स्पर्श होती है? बांग्लादेश पड़ोसी देश से होती है। विधानसभा सीटें दो सौ चौरानवे है। सीवी आनंद बोस यहाँ के राज्यपाल हैं। इसके पहले जो राज्यपाल थे वो थे जगदीप धनखड़, जो कि अब हमारे देश के उपराष्ट्रपति बन गए हैं और चौदह नंबर के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ जी। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो दोस्तों असम के चीफ मिनिस्टर हैं हिमंत बिस्वा शर्मा। कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा असम के चीफ मिनिस्टर हैं। असम एकमात्र ऐसा राज्य जो सात राज्यों के साथ यानी अपनी सारी बहनों के साथ और पश्चिम बंगाल से सीमा बनाता है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और सातवां राज्य पश्चिम बंगाल, सात राज्यों के साथ सीमा बनाता है। यहाँ के राज्यपाल हैं गुलाब चंद कटारिया। इसकी राजधानी दिसपुर है। विधानसभा सीटें एक सौ छब्बीस है। आखिरी इंपॉर्टेंट Current Affairs, हिमाचल प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर कौन? हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। तो हिमाचल प्रदेश में सुख आया था और यहाँ पे कांग्रेस पार्टी का शासन है। और हिमाचल प्रदेश की राजधानी दो है, एक शिमला है, एक धर्मशाला है, एक समर कैपिटल है, एक विंटर कैपिटल है। और शिव प्रताप शुक्ला यहाँ के गवर्नर हैं। विधानसभा सीटों की संख्या अड़सठ है। आप यहाँ पर हिमाचल प्रदेश को देख पा रहे हैं। दोस्तों सभी राज्य अट्ठाईस राज्यों के चीफ मिनिस्टर, राज्यपाल, उसकी राजधानी, विधानसभा सीटें एक ही वीडियो में आपने पढ़ ली है। अब बारी है यूनियन टेरिटरी की, केंद्र शासित प्रदेश की। तो मैं आपको सभी केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में, उसके मुख्यमंत्री, प्रशासक और उपराज्यपाल के बारे में डिस्कस करूंगा। तो दिल्ली की कैपिटल नई दिल्ली है और यहाँ के मुख्यमंत्री आप यहाँ पे देख पा रहे हैं अरविंद केजरीवाल जी हैं। कौन है? अरविंद केजरीवाल जी। और यहाँ के उपराज्यपाल है Vinay Kumar Saxena, very very important. जो दिल्ली यूनियन टेरिटरी है आप सभी को पता है, यहाँ पर ये यूनियन टेरिटरी दिल्ली आपको देखने को मिल रही है। नेक्स्ट आई देखते हैं, पुदुचेरी की बात करते हैं। तो पुदुचेरी की जो कैपिटल है वो है पौंडीचेरी। यहाँ के मुख्यमंत्री एन रंगास्वामी। देखिए दो ऐसे यूनियन टेरिटरी हैं जहां पर विधानसभा है, एक दिल्ली है और एक पुदुचेरी। क्योंकि यहाँ पे जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या है वो बहुत ज्यादा है, इस वजह से इन्हें रिप्रेजेंटेशन दिया गया है और यहाँ पे विधानसभा है। ये आप पुदुचेरी देख पा रहे हैं तमिलनाडु में। अगला देखते हैं आप, इसके उपराज्यपाल तमिलिसाई सौंदरराजन है। चंडीगढ़ की हम बात करें जो कि आपको पंजाब और हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है और इसके एडमिनिस्ट्रेटर है बनवारी लाल पुरोहित, यहाँ के प्रशासक हैं। आइए बढ़ते दादरा एवं नगर हवेली एवं दमन एंड दीव, तो इन दोनों को मर्ज किया गया, इन दोनों यूनियन टेरिटरी को। तो आप इन दोनों को मर्ज करके एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसकी कैपिटल दमन है और यहाँ के जो प्रशासक हैं, एडमिनिस्ट्रेटर है प्रफुल्ल पटेल है। जम्मू कश्मीर की हम बात करें तो ये जम्मू कश्मीर है, अभी बहुत ज्यादा इस पर 370 अनुच्छेद जो था केंद्र सरकार ने हटाया था, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और इसे सुरक्षित रखा है, सेफ रखा है। और जम्मू कश्मीर अब अभी केंद्र शासित प्रदेश है, बहुत जल्द ये राज्य बनने वाला है, इसकी प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी 2024 तक। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है यहाँ पे चुनाव कराइए। तो जम्मू और श्रीनगर यहाँ की राजधानी है, उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा। लक्षद्वीप को ही देखते हैं तो आप यहाँ पे लक्षद्वीप देख पा रहे हैं, यहाँ के प्रशासक हैं प्रफुल्ल पटेल और कवरत्ती यहाँ की कैपिटल है। लद्दाख की कैपिटल लेह है, आप यहाँ पे लद्दाख को देख पा रहे हैं। 31 अक्टूबर 2019 को दो केंद्र शासित प्रदेश भारत को मिले थे, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो लद्दाख की कैपिटल लेह है, बीडी मिश्रा यहाँ की उपराज्यपाल हैं। आखिरी में हम बात करेंगे अंडमान एंड निकोबार की। अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है और डीके जोशी, एडमिरल डीके जोशी यहाँ के उपराज्यपाल हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को? सभी राज्य और सभी केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक, मुख्यमंत्री, सभी चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली हैं। आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है प्रेजेंट में, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको यहाँ पर एक तस्वीर दिख रही है, आपको बताना है ये व्यक्ति कौन है, पर्सनालिटी कौन है, इनके बारे में आपको कमेंट बॉक्स पे बताना है। जनवरी से लेकर नवंबर महीने की जो महामैराथन है वो अपलोड है, आप उसे देख लीजिएगा। नवंबर महीने का 60 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और 240 क्वेश्चन दोनों प्रकार का वीडियो आपके लिए उपलब्ध करवाया गया है। ई मैगजीन, लूसेंट की पीडीएफ और आपको इस क्लास की भी पीडीएफ ई बुक सेक्शन पर मिल जाएगी। Studykar Application को डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको ई बुक्स में जाना है, यहाँ पर आपको इस क्लास की भी पीडीएफ, लूसेंट की भी पीडीएफ और मंथली की भी पीडीएफ आपको यहाँ पर उपलब्ध करवाई जा रही है। इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए और इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स के लिए आप Raja Gupta current affairs Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, राजा गुप्ता अंडरस्कोर ऑफिशियल मेरे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे ट्विटर और फेसबुक अकाउंट, इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है और कमेंट बॉक्स पर भी पिन कर दिया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ज्वाइन करने के लिए। अगर आपको चैनल अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।